अनंत और राधिका की प्री वेडिंग का आज तीसरा दिन है। Jamnagar में पिछले दो दिन अंबानी परिवार के कभी ना भूले जाने वाले रहे हैं। प्री वेडिंग के दूसरे दिन राधिका के साथ नीता अंबानी ने जंगल सफारी का लुत्फ उठाया है। जंगल सफारी के दौरान radhika merchant मुकेश अंबानी के साथ दिखाई दी हैं। क्रिकेट के मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर भी जंगल सफारी के दौरान अंबानी परिवार के साथ दिखाई दिए। सिर्फ इतना ही नहीं, मार्क जकरबर्ग और उनकी पत्नी को मुकेश अंबानी और उनके बेटे आकाश ने पर्सनली ग्रीट भी किया। आकाश अंबानी ने पत्नी श्लोका के साथ जंगल सफारी के दौरान फोटोशूट करवाया। तो ईशा अंबानी अपने दोनों बच्चों कृष्णा और आदिया पीरामल के साथ भी यहां पर दिखाई दी हैं। तस्वीरें जो वहां से सामने आई वो इस वक्त आपके टीवी स्क्रीन पर हम आपको दिखा रहे हैं। अनंत और राधिका की प्री वेडिंग के लिए रिलायंस ग्रीन्स को भव्य तरीके से सजाया गया है। प्री वेडिंग के पहले दिन का एक वीडियो सामने आया जिसमें मुकेश अंबानी और उनका परिवार अतिथियों का स्वागत करता हुआ दिखाई दिया। साथ ही इस दौरान बॉलीवुड, क्रिकेट और उद्योग जगत के कई लोग समारोह का आनंद उठाते हुए भी दिखाई दिए। अनंत अंबानी और राधिका की प्री वेडिंग में बॉलीवुड स्टार अनिल कपूर अपनी बेटी सोनम कपूर के साथ फंक्शन में दिखाई दिए। ब्लैक कलर के आउटफिट में जो तस्वीर सामने आई वो इस वक्त आपके टीवी स्क्रीन पर हम आपको दिखा रहे हैं। अनिल कपूर जिनके साथ उनकी बेटी सोनम कपूर भी मौजूद रही। अनंत अंबानी और राधिका की प्री वेडिंग में बॉलीवुड अभिनेता रणवीर सिंह और अभिनेत्री दीपिका पादुकोण जलवा बिखेरते हुए दिखाई दिए। इतना ही नहीं, एक्ट्रेस सोनाली बेंद्रे भी महफिल लूटती हुई नजर आई। अनंत अंबानी और radhika merchant की खुशी में शामिल होने के लिए पहुंचे मार्क जकरबर्ग प्री वेडिंग के दूसरे दिन भी समारोह में दिखाई दिए। मार्क जकरबर्ग अपनी पत्नी के साथ जंगल सफारी पर भी गए। तो ये तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर हम आपको दिखा रहे हैं, चूंकि इस वक्त तीन दिन का ये प्री वेडिंग सेरेमनी जिसमें बड़ी-बड़ी नामचीन हस्तियां शिरकत कर रही हैं और वहीं से आई हुई कुछ खूबसूरत तस्वीरें। प्री वेडिंग में करीना कपूर अपने पूरे परिवार के साथ शामिल हुई। प्री वेडिंग के दौरान करीना कपूर बहन करिश्मा कपूर और पति सैफ अली खान के साथ समारोह को एंजॉय करते हुए दिखाई दी। उनका पूरा परिवार उनके साथ मौजूद था। वो तस्वीर भी सामने आई जिसमें सैफ अली खान, करीना कपूर और उनके बेटे भी दिखाई दे रहे थे।
रणवीर सिंह प्री वेडिंग के दूसरे दिन मस्ती में डांस करते हुए नजर आए हैं। इस दौरान उनके साथ टाइगर श्रॉफ और अर्जुन कपूर भी दिखाई दिए। लगभग हर बार जब भी रणवीर सिंह कहीं पर जाते हैं वो इसी एनर्जी के साथ पहुंचते हैं और यहां पर भी जब मौका था एक शानदार समारोह का तो वो मस्ती करते हुए यहां पर दिखाई दिए। अनंत और राधिका की प्री वेडिंग में स्टार किड भी किसी से कम नहीं दिखाई दिए। शाहरुख खान की बेटी सुहाना खान और सचिन तेंदुलकर की बेटी सारा तेंदुलकर भी फंक्शन को एंजॉय करते हुए नजर आए और अपने परिवार के साथ ही वो यहां पर पहुंचे थे। तस्वीर आपके टीवी स्क्रीन पर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। सुहाना जो कि शाहरुख खान की बेटी हैं और सारा तेंदुलकर सचिन तेंदुलकर की बेटी। अनंत अंबानी और radhika merchant के प्री वेडिंग के दूसरे दिन भी Jamnagar में जलसा हुआ, जहां फिल्मी दुनिया से लेकर क्रिकेट जगत तक के लोगों ने समा बांध दिया। अजय देवगन, अक्षय कुमार और रानी मुखर्जी भी इस फंक्शन में दिखाई दिए। कुछ खूबसूरत तस्वीरें जो वहां से सामने आई दूसरे दिन की, वो आपके टेलीविजन स्क्रीन पर। उधर बॉलीवुड एक्टर अर्जुन कपूर अनंत और राधिका की प्री वेडिंग में जाह्नवी कपूर के साथ फोटो क्लिक करवाते हुए नजर आए। वो जो तस्वीर थी वो भी अब हम आपको दिखाने जा रहे हैं आपके टीवी स्क्रीन पर। ये दूसरा दिन था राधिका और अनंत के प्री वेडिंग सेरेमनी का और कई बड़ी हस्तियां इसमें शिरकत करती हुई, एंजॉय करती हुई इस फंक्शन को नजर आई। अनंत और राधिका की प्री वेडिंग में अभिनेता विक्की कौशल अपनी पत्नी अभिनेत्री कैटरीना कैफ के साथ यहां पर पहुंचे। फंक्शन के दौरान उनका जाह्नवी कपूर और अर्जुन कपूर के साथ बातचीत करने का एक वीडियो सामने आया। ये वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हुआ। आपके टीवी स्क्रीन पर इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं विक्की कौशल अपनी पत्नी कैटरीना कैफ के साथ इस समारोह में शिरकत करने के लिए पहुंचे। Jamnagar में अनंत अंबानी और radhika merchant की प्री वेडिंग कार्यक्रम में बड़ी हस्तियों के पहुंचने का सिलसिला लगातार जारी है। उद्योगपति गौतम अडानी भी प्री वेडिंग समारोह में शामिल हुए हैं। अनंत अंबानी, radhika merchant की प्री वेडिंग में देश विदेश की बड़ी बड़ी हस्तियां शामिल हुई हैं। वो तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर। तो आपको ये बता दें कि आज तीसरा दिन है। दो दिन की कुछ खूबसूरत तस्वीरें सामने आई हैं जिसमें न सिर्फ देश बल्कि दुनिया की कई ऐसी बड़ी हस्तियां जो यहां इस समारोह में शिरकत करने के लिए एक के बाद एक पहुंचती हुई दिखाई दी। प्री वेडिंग में शामिल होने के लिए महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे Jamnagar पहुंचे, जहां उनका भव्य स्वागत किया गया। ये खुद अंबानी परिवार की तरफ से सुनिश्चित किया जा रहा है कि जो अतिथि, जो मेहमान पहुंच रहे हैं, उनका किसी भी रूप में मेहमान नवाजी में कोई कमी न रह जाए, स्वागत सत्कार उनका कैसे किया जाए। और खुद ये मोर्चा संभाले हुए नीता अंबानी, मुकेश अंबानी हर मोर्चे पर दिखाई दिए हैं। ये तस्वीर आपके टीवी स्क्रीन पर जब महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे यहां पर पहुंचे।
अनंत और राधिका की खुशी में शामिल होने के लिए केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी भी Jamnagar पहुंची। स्मृति ईरानी अपने पति के साथ फंक्शन में नजर आई और जैसा तस्वीरें भी बता रही हैं कि चाहे वो राजनीति से जुड़े हुए लोग हों, चाहे वो बॉलीवुड की बड़ी हस्तियां हों या उद्योग जगत से जुड़े हुए बड़ी नामचीन हस्तियां हों, हर कोई Jamnagar में मौजूद दिखाई दिया और बहुत खूबसूरत तस्वीरें वहां से सामने आई। Jamnagar एयरपोर्ट पर फ्लाइट हैंडल के मामले में रिकॉर्ड बन रहे हैं। अनंत अंबानी और radhika merchant के प्री-वेडिंग सेरेमनी में देश विदेश से वीआईपी गेस्ट फ्लाइट के जरिए Jamnagar पहुंचे। Jamnagar एयरपोर्ट पर 26 फरवरी से 1 मार्च तक 350 प्लेन मूवमेंट हुई है और जिसमें से करीब 50 अंतर्राष्ट्रीय प्लेन पहुंचे हैं। एयरपोर्ट अथॉरिटी के मुताबिक 4 मार्च को उनके लिए एक बड़ी चुनौती होने वाली है, जब 90% मेहमान स्वदेश रवाना होंगे।
20 से लेके कल 1 तो मार्च तक हमने टोटल 350 मूवमेंट से ज़्यादा फ्लाइट मूवमेंट हमने की एंड आउट ऑफ 350 मूवमेंट हमने अराउंड 50 मूवमेंट इज़ इंटरनेशनल मूवमेंट और आज भी हमने अराउंड 5050 मूवमेंट इंटरनेशनल सॉरी फ्लाइट मूवमेंट हुई है, उसमें से 2 या 3 इंटरनेशनल मूवमेंट थी।
प्री-वेडिंग सेरेमनी में स्पीच के दौरान कई ऐसे पल थे जहां अनंत भावुक हो गए थे। इस दौरान अनंत अंबानी प्री-वेडिंग के लिए Jamnagar चुनने के पीछे की वजह भी बताते हुए नजर आए।
I would like to thank each and every one of you present here. I know everyone has made it to Jamnagar to make me and Radhika feel special. We are all honored and humbled to have all of you here. I am sorry if I've caused, if we, if we have caused any inconvenience to anyone. Please do forgive us, both the families. So,
प्री-वेडिंग के पहले दिन अनंत अंबानी ने स्पीच दी और इस दौरान अनंत ने अपने परिवार का शुक्रिया भी किया, जिसे सुनकर पिता मुकेश अंबानी भावुक हो गए।
of you know, my life has not always been entirely a bed of roses. I've also experienced the pain of thorns. I've faced many health crises since childhood, but my father and mother have never let me feel that I've suffered. My father and mother have always stood by me, and my father and mother have always made me feel that if I can think, I'll do it. And I think that is what my father and mother mean to me.
अपनी प्री-वेडिंग में आने वाले हर एक शख्स का अनंत अंबानी ने तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। साथ ही मां नीता अंबानी पर भी खूब प्यार बरसाया।
My mother has gone all out for the last 4 months. She's worked for, I think, 18, 19 hours a day. And I'm extremely grateful to Mama, and thank you so much.
प्री वेडिंग के दौरान अनंत अंबानी ने अपनी दादी से आशीर्वाद लिया और अपने दादा धीरूभाई अंबानी को भी याद किया।
I would like to take blessings from my grandmom, Kokila Mummy. So, as my mom, I think my mom said it, but Kokila Mummy comes from Jamnagar. And Kokila Mummy has been a big inspiration. My grandmother has been a big inspiration to me. I always take motivation. My grandfather, wherever he is, he'll be blessing me. My nani has taught me how to be religious. She's a Nagar Brahmin. Very proudly, she tells me that I'm a Nagar Brahmin. So she teaches me everything about from, I've stayed mostly with my nani when I was young. So she taught me everything.